हे हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? है I am Iti Dubey and I welcome you to all in my YouTube channel that is thetextileworld. Textile world में सभी का स्वागत करती हूँ। एंड uh, आज का भी हमारा वीडियो जो है वो कंटिन्यूएशन है। textile finishes हम पढ़ रहे थे। लास्ट वीडियो में textile finishes मैंने चार, उसकी चार पढ़, चार मतलब मैंने डिस्कशन कर लिया था चार, चार फिनिशेस के बारे में, जो कि थी हमारी फुलिंग, मर्सराइजेशन, नैपिंग एंड स्वीडिंग। तो हमने इन चारों के बारे में डिस्कशन ऑलरेडी कर लिया था। आज हम उसके आगे की फिनिशेस के बारे में डिस्कशन करेंगे। एंड अगर आपको पिछली फिनिशेस, मतलब जो हमारा प्रीवियस वीडियो था उसमें जो फिनिशेस बताई थी मैंने, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम हो so you can easily contact me through my social media handles which I mention in the description box below. Okay, and this is my mail id, आप इससे भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और simply comment in the comment section अगर कोई भी प्रॉब्लम हो। And please if you like the video तो please press the thumb icon. So yes, without wasting any time we'll start with the plis plis effect. So हम प्लिस इफेक्ट से स्टार्ट करेंगे। जो सबसे पहले मैं बता दूं, जो आ, मैंने चार जो फिनिशेस ऑलरेडी बता चुके हैं, बता चुकी हूँ मैं, तो वो आप आई बटन पर क्लिक करके वहाँ, वहाँ से आप प्रीवियस वीडियो मेरा देख सकते हैं। एंड चलो ये हम स्टार्ट करते हैं प्लिस इफेक्ट से। तो प्लिस इफेक्ट हमारा क्या होता है, प्लिस इफेक्ट क्या प्लिस फिनिश जो उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। सो देख लेते हैं। प्लिस इज़ द, ये जैसा कि मैंने बताया, ये जो है ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए it is useful for their exam. ये एग्ज़ाम में वो पूरा लिखेंगे तो वो ज़्यादा यूज़फुल रहेगा, ना कि वैसे पॉइंट्स में भी लिखते हैं तो अच्छे मार्क्स मिलते हैं। मैं तो पॉइंट्स में ही लिखती थी। देन देख लेते हैं, चलिए आप जैसा मन हुआ आपका उस टाइप से आप लिख सकते हैं। मटेरियल मैंने प्रोवाइड आपको करवा दिया। ओके, सो देख लीजिए प्लिस इफेक्ट क्या होता है। प्लिस मेनली जो प्लिस जो फिनिश होती है, हम जिस भी फैब्रिक में देते हैं तो उस फैब्रिक को भी हम प्लिस फैब्रिक ही बोलते हैं। यहाँ पे मैंने ये बताया जिस भी फैब्रिक में ट्रीटमेंट दी जाती है प्लिस फिनिश की, तो उसको हम सेम प्लिस ही बोलते हैं। It is a permanent finish, ये परमानेंट फिनिश होती है। And by using sodium hydroxide, sodium hydroxide की केमिकल होता है, उसको यूज़ करने से हमारा ये श्रिंकेज इस टाइप का इफेक्ट आता है। जैसे हमारा जहाँ पे भी आपको ये प्लिस इफेक्ट डालना है, जैसे आपको इस ब्लॉक में डालना है, इस ब्लॉक में डालना है, इसमें नहीं चाहिए, इसमें चाहिए, तो ऐसा करके जहाँ जहाँ पे आपको चाहिए प्लिस इफेक्ट वहाँ वहाँ पे आप सोडियम हाइड्रोक्साइड जो हमारा केमिकल है वहाँ पे प्लेस्ड कर देते हैं, तो वहाँ पे हमारा श्रिंकेज टाइप का इस टाइप का इफेक्ट आ जाता है। तो यहाँ पे हम पॉइंट्स देख लेते हैं। So plisse is the name of the of the finish as well as the fabric produced with this finish. So finish का नाम तो है ही, लेकिन जो इस फिनिश से जो फैब्रिक प्रोड्यूस होता है उसको भी हम प्लिस फैब्रिक बोलते हैं। ओके, सो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है permanent and chemical finish. Plisse जो फिनिश होती है वो परमानेंट एंड केमिकल फिनिश होती है। Sodium hydroxide is printed on cotton fibre cotton fabrics as a paste. As a paste use करते हैं हम सोडियम हाइड्रोक्साइड जहाँ पे भी हमें इफेक्ट लाना होता है।
Fabric shrinks only where the sodium hydroxide is applied, producing the puckered effect. जहाँ पे भी हमें वैसा इफेक्ट लाना होता है, प्लिस का इफेक्ट लाना होता है, श्रिंकेज इफेक्ट लाना होता है, वहाँ पे ही हम सोडियम हाइड्रोक्साइड, जैसा कि मैंने इसमें आपको बताया था, यूज़ करते हैं। Okay, so pliss fabric do not require ironing. Pliss fabric में जो है आयनिंग की ज़रूरत नहीं होती है। Then when the sodium hydroxide is applied as lengthwise strips, uh, the, the fabric puckers and takes on the appearance of the seersucker. Then next is, हमारी नेक्स्ट फिनिश कौन सी है? शीयरिंग। शीयरिंग, कटिंग, शार्पनिंग, कुछ भी आप बोल सकते हैं। तो हम जैसा कि हम आप अपनी जब घास बड़ी हो जाती है तो आप इवन करने के लिए मशीन चलाते हैं, उसी टाइप के आप यहाँ पे देख सकते हैं, वैसा ही इफेक्ट हो रहा है। सो, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, it is useful, this matter is, is useful for the graduation students and this is useful for the competitive exams जो प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए। ओके, तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ से मैं आपको थोड़ा समझा देती हूँ कैसा क्या इफेक्ट रहता है। तो जो हमारे पाइल्स बनते हैं, बनते हैं जो हम टेरी टॉवल्स में, टॉवल्स मैन्युफैक्चरिंग के लिए पाइल्स क्रिएट करते हैं, वैसा ही उसी को जो है शार्प करने के लिए, एक लेंथ में करने के लिए, यूनिफॉर्म करने के लिए हम शीयरिंग इफेक्ट करते हैं। तो ये हमारे पाइल्स होते हैं, कुछ लंबे, कुछ छोटे, कुछ बहुत, तो इनको इवन करने के लिए हम पाइल इफेक्ट करते हैं। तो ये पूरे ऊपर से इवन हो जाते हैं, फिर इट इज़, मतलब ये लुक वाइज यूनिफॉर्म दिखते हैं और अच्छे दिखते हैं, तो इसलिए हम ये इफेक्ट इसमें क्रिएट करते हैं। तो इसका जो है ये न, मतलब ये शीयरिंग इफेक्ट जो है नैपिंग इफेक्ट को, नैपिंग फिनिश को जो है फॉलो करता है। So it is clear out random length of fi-, of fibers and produce a uniform length and level fi-, level pile, है ना। देन हम देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा क्या है।
So shearing reduce the height of wild fibers and prevent pilling. Wild fibers को प्रिवेंट मतलब हाइट जो वाइल्ड फाइबर्स होते हैं हमारे कुछ बहुत ज़्यादा ज़्यादा लेंथ के, तो उनका उनको प्रिवेंट करता है और पिलिंग इफेक्ट को भी प्रिवेंट करता है। हाइट जो है हमारी यूनिफॉर्म रखता है। To produce certain hand and appearance. Terry, terry looped bar towel can be sheared one on both side faces. मतलब शेयरिंग इफेक्ट से हम बोथ साइड में इक्वल इफेक्ट ला सकते हैं। लाइक हमारा अगर सेम ऐसा फ्रंट में है इफेक्ट, फरी इफेक्ट, तो वैसा ही सेम हमारा बैक में भी इफेक्ट हम क्रिएट कर सकते हैं by using the shearing process, shearing finish. Okay, तो यहाँ पे मैंने ये पॉइंट्स लिखे हुए हैं, सो देख लेते हैं। A process to use to cut off surface fibres on fabric, इस प्रोसेस को हम शेयरिंग प्रोसेस बोलते हैं। Uniform the surface of napped fabrics to provide uniform pile height. High speed cutting machine cuts the pile similar to that a lawn mower.
द ब्लेड्स, मतलब इसमें बहुत ही high speed cutting machine, cutting machine होती है। कटिंग इसमें जो ब्लेड्स होते हैं बहुत शार्प ब्लेड्स यूज़ करे जाते हैं जो एक बार में ही जो अनइवन फाइबर्स हैं उनको कट कर देते हैं। Then the blades in the machine are stationary and the fabric moves through the cutting blades. Then next हमारी जो फिनिश है वो थर्ड फिनिश है हमारी, जो कि है सॉफ्टनिंग फिनिश। सॉफ्टनिंग, अ, फिनिश में क्या होता है, सॉफ्टनिंग एजेंट यूज़ करते हैं, सॉफ्टनर ट्रीटमेंट दिया जाता है फैब्रिक को, जिससे कि हमारा फैब्रिक सॉफ्ट होता है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे बताई हुई है, तो देख लेते हैं सॉफ्टनर ट्रीटमेंट है क्या। सॉफ्टनिंग, अ, सॉफ्टनर क्या होता है ये देखते हैं। सॉफ्टनर इज़ अ केमिकल, एक केमिकल हो जा, होता है जिसको हम softening as a softening agent use करते हैं कोई भी फैब्रिक में। और ये क्यों यूज़ करते हैं, the to make fabric hand making it more pleaser to touch, pleasing to touch, मतलब बहुत ही सॉफ्ट टच आए, इसलिए हम सॉफ्टनिंग, अ, एजेंट जो है, सॉफ्टनिंग फिनिश जो है वो किसी भी फैब्रिक में करते हैं। देन स्मूथ, अ, इसके जो मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं वो क्या है, smooth sensation, less stiffness, fluffier हो जाता है, मोर, मोर टीयरिंग स्ट्रेंथ हो जाती है, increase drape, increase drapability and also silkiness हो जाता है फैब्रिक हमारा। Then reduce sewing thread breakage, sewing thread का जो ब्रेकेज है, टूटने का जो डर है वो कम हो जाता है हमारा। देन जो हमारे टाइप्स ऑफ सॉफ्टनर्स हैं वो यहाँ पे मैंने मेंशन किए हुए हैं। एंड क्योंकि ये हमारे मतलब हम, मैंने इसलिए यहाँ पे मेंशन किए हैं कि हमें पता होना चाहिए कौन सा सॉफ्टनर एजेंट होते हैं जो यूज़ किए जाते हैं सॉफ्टनिंग के लिए, लेकिन मैंने इनको डिटेल्ड इनके बारे में नहीं बताया हुआ है। अगर किसी को भी मतलब आप एज अ स्टूडेंट हम लोग को इतना ज़रूरत नहीं होता है कि पूरा डिटेल्ड में जाने, तो अगर मेरे मतलब चैनल में मुझे नहीं पता है कौन मतलब किस, किस किस फील्ड में लोग हैं जो जुड़े हुए हैं, तो अगर कोई textile फील्ड, फील्ड से है तो उसको अगर सॉफ्टनर्स के बारे में चाहिए तो वो मुझे बताए, तो मैं उसको हार्ड नोट्स प्रोवाइड करवा सकती हूँ इन माई, अ, इंस्टा वो टेलीग्राम में। ओके, तो यहाँ पे सॉफ्टनर्स हैं, मैं बता देती हूँ। Ionic softener, cationic, non ionic, reactive, emulsion and silicon silicon softeners. So ये सॉफ्टनर्स थे हमारे। अब हम देख लेते हैं स्टिफनेस होता क्या है। यहाँ पे फिर से मैंने वही पॉइंट्स में बताया हुआ है जो आपको ईजिली समझ में आ सकता है। Okay, some fabrics need to be made stiffer और more crisp as per the end use. End use के अकॉर्डिंग हमें कुछ कुछ फाइबर, कुछ फैब्रिक्स होते हैं जो हमें बहुत ही स्टिफर चाहिए होते हैं, बहुत ही क्रिस्प उनकी रिक्वायरमेंट होती है कि वो बिल्कुल वैसा दें, क्योंकि, क्योंकि वो फाइन फैब्रिक होते हैं तो जो हमारी स्टिफनेस होती है, स्टिफनिंग एजेंट होता है, तो it provides the weight of the fabric, weight बढ़ा देते हैं स्टिफनिंग एजेंट जो होते हैं वो फैब्रिक के। And also improve the thickness, thickness जब हमारी इट इज़ ऑब्वियस से हमारी थिकनेस बढ़ेगी तो हमारा वेट इंक्रीज होगा ही होगा। Then it is improve the lustre also. Okay, तो अब देख लेते हैं, बट देयर इफेक्ट, बहुत ही शोर आ रहा है, sorry. So but effect of the But sorry their effect is temporary and once the once the fabric is washed most of the most of the finish are removed. Stiff क्योंकि हम इसमें कोई भी फिनिश जब यूज़ करते हैं तो दो तीन वॉश के बाद वो पूरा रिंसिड आउट हो जाती है, पूरा ही वॉश हो जाती है, बहुत इतना ज़्यादा फिनिश नहीं रह जाती है। ओके, आगे देख लेते हैं, मैंने स्टिफनिंग एजेंट मेंशन किए हुए हैं थोड़े। स्टार्चेस हम यूज़ करते हैं, डेक्सट्रिन्स यूज़ करते हैं, natural gums, modified modified cellulose and resins. So starches, starch जो होते हैं like potato, wheat and corn and dextrins आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने लिखा हुआ है। देन नेचुरल गम्स में हम क्या चीज़ें यूज़ करते हैं, mainly use for printing as well as finishing process में हम नेचुरल गम्स यूज़ करते हैं। तो ये हमारे स्टिफनिंग एजेंट्स हैं। और स्टिफनिंग एजेंट होता क्या है यहाँ पे ये देख लेते हैं। Stiffening agent are those which is used to increased thickness और hardness of a preparation usually an on, uh, ointment. So as a ointment हम यूज़ करते हैं फैब्रिक में स्टिफनिंग एजेंट को, जिससे कि हमारा फैब्रिक स्टिफ हो जाता है। और जो हमारे जो फाइबर्स होते हैं, कभी आपने देखे होंगे जो हमारा आफ्टर मैन्युफैक्चरिंग जो कुछ कुछ फाइबर्स जो होते हैं वो ऊपर ऊपर उठे रहते हैं। तो आफ्टर स्टिफनिंग एजेंट जो हमारा कोई भी स्टार मतलब हमारा जब स्टिफनिंग एजेंट यूज़ कर दिया जाता है, अप्लाई कर दिया जाता है, तो उससे हमारा सरफेस बिल्कुल क्लियर हो जाता है, थिकनेस इंक्रीज़ हो जाती है, हार्डनेस हो जाती है फैब्रिक में। तो ये सारी चीज़ें हम इसलिए हम यूज़ करते हैं स्टिफनिंग एजेंट। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हैं मैंने स्टिफनिंग एजेंट के, वो जो कि हैं cetyl alcohol, cetyl ester wax and microcrystalline wax, paraffin wax, stearyl alcohol and then white wax. ये सारी चीज़ें हैं जो हैं एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दिए हैं स्टिफनिंग एजेंट का। सो होप आपको समझ में आया होगा। ये देखिए एच नीचे पहुँच गया मेरा। <laughs> सो डोंट माइंड। आपको आई थिंक आपको समझ में आया होगा। जो कि मैंने जो प्रीवियस वीडियो आप देख सकते हैं आई बटन पे क्लिक करके मैंने उसमें चार जो चार हमारी फिनिशेस थी मैंने वहाँ पे मेंशन करी हुई हैं। बाकी रिमेनिंग जो एस्थेटिक फिनिश थी वो मैंने इस वीडियो में कवर की हैं, जो कि हमारी टोटल मिला के आठ फिनिशेस, आठ आठ जो हैं एस्थेटिक फिनिश यहाँ पे कवर होती हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर से मिलेंगे फंक्शनल फिनिश के साथ में। Till then stay home, stay safe and keep learning with me. Thank you and bye.